इन तीनों प्रयोगों की साहता से माइकल फेराडे ने विद्दु चुम्ब की प्रेरण, एलेक्टरिक मोटर, एलेक्टरिक जनरेटर और ट्रांसफार्मर की खोच की। साथ ही अमेरिकी भौतिक शास्त्री जोसफ हेन्री ने स्वाप्रेरण और अन्योन प्रेरण जैसी घटना की भी खोच की। अब माइकल फेराडे ने अपने प्रयोगों के बाद विद्दु चुम्ब की प्रेरण से संबंधेद दो नियमों को प्रतिपादित किया। ये दो नियम हम आगे देखते हैं पहले नियम के नुसार किसी भी कुंडली से जुड़े चुम्ब की फ्लक्स में यदि परिवर्तन होता है उस कुंडली में प्रेरित विवाबल उत्पन्न होता है और यदि कुंडली बंध हो तो उस कुंडली में प्रेरित धारा प्रवाहित होने लगती है और इस प्रेरित विवाबल का अस्तित्व तब तक ही रहता है जब तक उस चुम्बकी फ्लक्स में परिवर्तन होता रहे यदि चुम्बकी फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होता तो प्रेरित विवाबल का अस्तित्व भी खतम हो जाता है उसमें बहने वाली प्रेरित दारा का मान शून्य हो जाता है। वैसे प्रयोग एक में हमने देखा कि जब हम कि चुम्बक के उत्री गुरूफ को उस कॉयल के पास ला रहे थे तब क्या हो रहा था। तब उस कॉयल से जूड़े चुम्बक की फ्लक्स के मान में व्रद्धी हो रही थी। क्योंकि यदि चुम्बक पास आता है तो उससे निकलने वाली चुम्बकी बल रेखाओं की संख्या बढ़ जाती है उस समय भी धारा मापी में विक्षेप मिल रहा था मतलब वहां पे प्रेरित विवाबल उत्पन हो रहा था और उस कुंडली में प्रेरित धारा प्रवाहित हो रही थी जब चुम्बक को दूर ले जाया गया उत्रित रूफ को दूर लेके गया तब हमने क्या पाया उससे निकलने वाली बल रेखाओं के मान में कमी आने लगी जो कॉइल से जुड़े हुए चुम्बक की फ्लक्स है वो कम होने लगे और उस समय भी प्रेरित विवा आश्था में कोई भी धारा प्रावाहित नहीं हो रही थी तो हम ये निश्कार्श निकाल सकते हैं बच्छो कि जब जब दोनों के बीचमे यानि कोईल और चुम्बक के बीचमे आपएक्षिम सींगति होती है तब ही प्रेरित विवाबल उत्पन्न होता है और प्रेरित ध कती यानि Flux ने परिवर्दन नहीं हो तो प्रेरित व्यवबल और प्रेरित धारा को औहरे Commerce खत्म हो जाता है अ अब यह प्रेरित विवबल कितना होता है यह फीराड़ा psycho के पताया पराड़े के दूसरे नियम के नुसार किसी भी कुंडली में कॉईल में उत्पन होने वाली प्रेरित वीवा बन उसमें फ्लक्स परिवर्तन के दर के समान उपाती होती है यदी मैं आरंभीक फ्लक्स यानि शुरुवात का फ्लक्स फाइवन लो और कुछ समय पश्चा फ्लक्स में जो परिवर्तन हो रहा है उसके बाद फ्लक्स में फाइटो लो मतलब स्टार्टिंग फ्लक्स मैंने फाइवन लिया है और लास्ट में परिवर्तन के पश्चात फ्लक्स लिया है फाइटो तो कितना परिवर्तन हो रहा है इस कॉईल से जूड़े फ्लक्स में प इतना हुआ यह अंतर ही परिवर्तन दर्शाएगा अब इसके दूसरे नियम के नुसार यदि प्रेरित विवाबल मैं E से दर्शाती हूं तो प्रेरित विवाबल का मान समान उपाती होता है फाइटू माइनस फाइवन अपॉन टी के जब हम उसको टी से यानि की समय से भाग होता है समय के साथ फ्लक्स में समय के साथ किस प्रकार परिवर्तन हो रहा है उसे ही हम कहते हैं फ्लक्स परिवर्तन की दर तो यह समानुपाती है फाइटू माइनस फाइवन अपॉन टी के अगर हम समानुपाती के चिन हटाते हैं बराबर लिखते हैं और एक समानुपातिक नियतांक लगाते हैं यहाँ पर हमने वही किया है यह बराबर माइनस के फाइटू माइनस फाइवन अपॉन टी अब के तो समानुपातिक नियतांक है पर यहां माइनस चिन भी लगा दिया गया है यह माइनस चिन किस बात को प्रतीत करता है माइनस चिन इस बात को दर्शाता है कि जो प्रेरित वीवाबल उत्पन हो रहा है वो फ्लक्स परिवर्तन का विरोध करेगा वो नहीं चाहेगा कि फ्लक्स में परिवर्तन हो उस कोईल से उस कुंडली से जुड़े फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करता है इसलिए हम यहाँ पर माइनस चिन्ह लगाते हैं अब आगे समीकरण हम लिख सकते हैं K बराबर माइनस Phi 2 माइनस Phi 1 अपॉन T यहाँ K कमान हमने 1 लिया है क्योंकि ऐसा ही मातरक में K बराबर 1 लिया जाता है यदि मैं डेल्टा T समय अंत्राल लो मतलब छोटा से समय अंत्राल लिया है जिसको हम दर्शार हैं डेल्टा T से और Flux परिवर्तन इस अलपर समय में जो Flux में परिवर्तन हुआ है उसे दर्शार है हम डेल्टा 5B से तो डुतियनियम से सूत्र अनुसार हमको प्राप्त होगा ए बराबर माइनस डेल 5B अपॉन डेल्टी डेल्टा T समय अंत्राल बहुत ही कम हो लगभग चूनने को टच करता हो मतलब बहुत ही कम छणिक समय अंत्राल हम लेते हैं तो हम लिखते हैं डेल्टा T tends to 0 मतलब लगभग 0 के बराबर है उस कंडिशन में फॉर्मूला बन जायता है ए बराबर लीमिट डेल्टा T tends to 0 डेल्टा 5B अपॉन डेल्टा T और जब समय अंत्राल बहुत कम रहता है तो हम डेल्टा के स्थान पर D का इस्तमाल करते हैं पत्त हम लोग अफकलन की तरह इसका सूत्र लिखेंगे और यहां हो जाएगा ई बराबर माइनस डी 5B अपॉन डी ती तो डेल्टीनियम का सूत्र इस प्रकार से भी लिखा जाता है जहां पर डेल्टा टी एक अल्प समय अंत्राल है और चुम्बक की फ्लक्स में परिवर्तन को D5B से दर्शाया गया है बच्चों सूत्र में हम देखें तो यदि DT या डेल्टा टी का मान कम होगा तो E का मान यानि प्रेरित विवाबल का मान अधिक होगा क्योंकि सूत्र में दोनों एक दूसरे के व्यूत क्रमानुपाती दिख रहे हैं यही कारण है जब कुंडली को और चुम्बक को बड़ी तेजी से चलाया जाता है तो विक्षेप अधिक प्राप्त होता है धारा मापी में क्योंकि डल्टा टी का मान कम है मतलब उनकी गती बहुत तेज है तो चाहे हम पास चलाएं यह दूर चलाएं लेकिन जब हम तेजी से चलाते हैं कुंडली और चुम्बक के बीच में आपेक्षिक गती यदि तेजी से होती है तो प्रेरित विवाबल का मान अधिक होता है य अधिक लें समय अंत्राल अधिक लें तो उस समय में विवाबल प्रेरित विवाबल का मान कम होगा और प्रेरित धारा का मान भी कम होगा और यही कारण है कि धारा मापी में विक्षेप भी हमको कम प्राप्त होता है तो चलो बच्चो हम विद्दू चुम्बक की प्रेरण वीवा बल के मान को दर्शाएगा हम देख सकते हैं बच्चो इस चुम्बक में दो धुरुवे N और S और इसके चारो तरफ चुम्बकी छेत्र भी होगा यानि कि उसमें से बल रेखाए उत्तर से दक्षिन की और निकलती हुई नजर आएंगी जैसे कि आप देख सकते हैं अब इस चुम्बक को हम इस कुंड़ी के पास और दूर चला कर देखते हैं पहले हम इसको धीरे से चलाएंगे जैसे कि अभी देख रहे हैं जब इसको हम धीरे से चला रहे हैं तो बल्ब धीमी से जल रहा है बल्ब की तीवरता धीमी है और इसमें डिफ्लेक्शन भी कम द इसका मतलब जब इसको तेज गती से चलाया जाता है तो प्रेरित धारा का मान अधिक होता है तभी तो बल्ब की तीवरता बढ़ जाती है अब इस प्रयोक को बच्चों हम चुम्बक की धुरूवता को पलट कर देखते हैं अब साउध धुरूव को हम कुंडली के पास और द हैं धीरे से चलाने से बल्ब की तीवरता भी कम है जल रहा है बल्ब यानि की प्रेरित धारा उत्पन हो रही है अब इसको तेजी से चला कर देखते हैं तेजी से चलाने पर बल्ब की तीवरता बढ़ गई यानि की प्रेरित धारा का मान यहां पर बढ़ गया है इसलिए त reflection उत्री ध्रूप से प्राप्त deflection की दिशा में विपरित प्राप्त हुआ है क्योंकि उत्री ध्रूप और दक्षनी ध्रूप दोनों की प्रकृती विपरित होती है अब इसी प्रयोक को हम कम फेरोवाली कुंडली के साथ करते हैं कम फेरोवाली कुंडली के साथ इसी प्रयोक तो सेम है लेकिन जो बल्ब की तीवरता है वो कम है अधिक फेरोवारे में बल्ब तेजी से जलता है कम फेरोवाले कुंडली में बल्ब की तीवरता कम हो जाती है तो इस प्रकार फेराडे के दोनों नियमों को हम देखें तो पहले नियम में हमको ये पता चलता है कि प्रेडि कि फ्लक्स में परिवर्तन के कारण प्राप्त हो रहा है और दूसरे नियम से हमको यह पता चलता है कि जो प्रेरित वीवाबल है उसका मान कितना होगा अब आगे हम लेंस के नियम को पढ़ेंगे जिसमें हमको यह पता चलेगा कि जो प्रेरित वीवाबल के कारण प्रेरित ध विदू चुम्बकी प्रेरण से उत्पन होने वाली प्रेरित धारा की दिशा को बताने के लिए एक नियम का प्रतिपादन किया। इस नियम के अनुसार जब किसी कुंडली से जुड़े चुंबकी फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है इस प्रेरित धारा की दिशा कुछ इस प्रकार होती है कि वो उस कारण का विरोध करती है जिस कारण से वो उत्पन्न हां हमनेहेungDAY चुंबग और एक बंद परिपत लिया था हम वापिस यहां पर एक चुंबग और एक बंद परिपत एक सरखुलर कोईल के रूप को बताती है जब यह सर्कुलर कोईल और यह चुम्बक दोनों अपनी अपनी जगह स्थिर थे तो यह धारा मापी कोई विक्षेप नहीं दे रहा था मतलब यहां पर धारा उत्पन नहीं हो रही थी अब यदी इस चुम्बक को इस कुंडली के पास ले जाया गया मतलब अभी यहां पर चुम्बक को कौन सा हिस्सा है यहां पर उत्री धुरूफ है यह उत्री धुरूफ को यदी में कुंडली के पास ले जाओं तो इस कुंडली में जुड़े धारा मापी में विक्षेप रा होता है यह फेराडे का एक्सपेरिमेंट था और इस एक्सपेरिमेंट को साउध रूफ के साथ भी दोहरा के किया गया तब भी यहीं स्थिति थी कि जब जब कुंडली और चुम्बक के बीच में आपेक्षिक गती हो रही थी तो इस कुंडली में प्रेवित धारा उत्पन हो दिश्या क्या होगी यह लेंज ने बताया तो लेंज की नियम के नुसार इस प्रेवित धारा की दिश्या ऐसी होगी कि वह अपने ही कारण का विरोध करेगी अब देखते हैं बच्चों वह अपने कारण का विरोध कैसे करेगी किस प्रकार कर सकती है माना कि इस चुम्बक के पास आने की गति का विरोध करने वाली होनी चाहिए यहां पर उत्री दुरूफ पास जा रहा है और यह उत्री दुरूफ का विरोध करना चाहेगी यह किस प्रकार होगा यह तभी संभव है जब इस कुंडली के इस कोईल के पास वाले फलक पर कौन सा दुरूव उत्पन ह इस कुंडली के पास वाले फलक पर उत्री द्रूव उत्पन हो तभी ये संभव है क्योंकि हम जानते हैं कि समान द्रूव एक दूसरे को प्रतिकर्शित करते हैं और विप्रत द्रूव एक दूसरे को अकर्शित करते हैं इसका मतलब जो कॉयल है इसका जो पास वाला हिस्सा है वहाँ पे कौन सा धुरूव उत्पन होगा वहाँ पर उत्पन होगा उत्रे धुरूव अब ये उत्रे ध्रूफ कोईल के फलक के पास वाला और ये चुमबक का उत्रे ध्रूफ दोनों के बीच में क्या होगा प्रतिकर्शन तब ही तो हम कह सकते हैं कि ये प्रेरित धारा की दिशा कुछ इस प्रकार है कि वो इस चुमबक की गती का विरोध कर रही है और जब इसके फलक पर उत्री ध्रूफ एन ध्रूफ उत्पन होगा तो कुण्डली में धारा की दिशा एंटी क्लॉक्वाइज होगी यहाँ पर जो प्रेरित धारा की दिशा वो कैसी होगी बिच्चो एंटी क्लॉक्वाइज यदि इसी एक्सपरिमेंट में इस उत्री धुरूफ को मैं दूर ले जाती हूँ इस कुंडली से दूर ले जा रहे हूँ तब भी प्रेडिधार उत्पन होगी तो कैसी उत्पन होगी? कि उस चुम्बकी गती का विरोध करेगी चुम्बकी गती का विरोध करेगी? मतलब उसको दूर जाने से रोकेगी और ये कब संभव है? जब इस कुंडली के इस कॉइल के पास वाले फलक पे कौन सा धुरूफ उत्पन हो? उत्पन होना चाहिए साउथ धुरूफ क्योंकि नौर्थ और साउथ एक दूसरे को आकरशित करते हैं तभी तो ये कुंडली से चुम्बक को दूर जाने से रोकेगी और जब इस कुंडली में पास वाले फलक पे साउथ धुरूफ उत्पन होगा तब इस कुंडली में धारा की दिश्चा क्लॉक्वाइज होगी इसका मतलब दोनों ही स्थिती में हमने देखा कि समान या विपरत धुरूफ को उत्पन करके उसकी गती का विरोथ किया जाता है जब पास आते हैं तो समान धुरूफ उत्पन हो जाते हैं जब दूर जाती है चुम्बक और कुंडली एक दूसरे से तो विपरत धुरूफ उत्पन होते हैं ताकि पास आने पर प्रतिकर्शन बल हो और वो उसका विरोथ करे और दूर जाने पर आकर्शन बल उत्पन हो ताकि वो दूर जाने का विरोथ करे उसको पास खीचके रख होती है इसको याद करने का फिर एक सरल तरीका हम देख लेते हैं अगर एंग्रूव उत्पन हो रहा है तो हम अंग्रीजी अल्फाबेट का एन बनाएंगे कुछ इस प्रकार और इस N के दोनों सीरों में हम तीर कनिशान डाल देंगे यहां उपर भी और यहां नीचे भी इन दोनों सीरों को अब जोड़कर गोल बनाने का प्रयास करेंगे अब देखो यह गोल इस कुंदली के फेरे की तरही है समझो यह सरकुलर कोईल की तरही है और इसमें धारा की द क्या सी होगी एंटी क्लॉक्वाइज मतलब यदि एंग्रो उत्पन हो रहा है पास वाले फलक पर तो उस कुंडली में धारा की दिश्या कैसी होगी एंटी क्लॉक्वाइज यदि साउध रुवुद बन्न होगा तो हम अंग्रेजी अल्फबेट का S बनाते हैं और S के दोनों सीरों में हम फिर से तीर का निशान डाल देते हैं हमने यहां भी डाल दिया और यहां भी तीर का निशान डाल दिया अब इसको जोड कर एक गोल बनाने का एक सरकल बनाने का प्रयास करते हैं अब सरकल में धारा की दिशा कैसी होगी इस तीर की दिशा के नुसार यानि की क्लॉक्वाइज तो है ना याद करना असाल अगर नौ्ट द्रूवा तो एंटी क्लोकविज!! होगא और आगर साउथ द्रूव जै 싸 way वो नियत है कुल उर्जा नियत को आप तो कोई उर्जा ना तो उत्पन होती है और ना नश्ट होती है केवल उर्जा एक रूप से दूसे रूप में इस्थान आंतरित होती है रुपा आंतरित होती है तो यहाँ पर भी विद्धुत धारा प्रेरित हो रही है या फिर हम बोल सकते हैं प्रेरित विद्धुत धारा उत्पन्न हो रही है तो वहाँ उत्पन्न नहीं हो रही है क्योंकि विद्धुत धारा क्या है वहाँ पे कोई अन्या उर्जा होगी जो विद्दूत उर्जा के रूप में कन्वर्ट हो रही होगी अब हम इसको समझने के लिए वापिस इस प्रयोग को देखते हैं जब उत्री ध्रूफ पास आ रहा है इस चुम्बक का उत्री ध्रूफ इस बंद परिपत इस तरकुलर कोईल के पास आ रहा है तब इस कोईल के पास वाले हिस्से में कौन सा ध्रूफ उत्पन्न हो रहा है नौर्थ ध्रूफ क्योंकि प्रेरित धारा की दिशा ऐसी होगी कि वो अपने कारण का विरोध करेगी उसके उत्री ध्रूफ दोनों उत्री ध्रूफों के बीच में कौन सा बल उत्पन्न करेगा प्रतिकर्शन बल अब इस चुम्बक को इस प्रतिकर्शन बलके विरुद्ध आगे की और गती कराया जा रहा है मतलब जो यांत्रिक कार्य करना पड़ रहा है इस प्रतिकर्शन बलके विरुद्ध कार्य कराने में यह कार्य ही किस रूप में उत्पन्न हो रहा है उस कॉयल में वेदुद इूर्जा के रूप में और उस कोईल में प्रेही धिधारा प्रवाहित हो रही है कि यदी हम उल्टा केस ले विप्रित केस ले जब हम इस चुमबक को दूर ले जा रहे हैं मतलब इस चुमबक का उत्रिध रूप उस बंद परीपद उस बंद कोईल से दूर जा रहा हो उस समय उस कोईल के सामने वाले फलक पे पास वाले फलक में कौन सा दुरुव उत्पन हो रहा है उस समय वहाँ पे साउध दुरुव उत्पन हो रहा है अब इस साउध दुरुव के कारण साउध दुरुव के उत्पन हो रहा है बच्चों क्योंकि कोईल उस चुम्बक को बांद के रखने के लिए इस कोईल के पास वाले फलक पे पास वाले फलक पे कौन सा दुरुवद्पन हुआ साउथ दुरुवद्पन हुआ ताकि आकर्शन महसूस कर सके और यह कॉई से कुंडली दूर ना जा सके अब इस चुम्बक को हम दूर ले जा रहे हैं हम चुम्बक को ले जा रहे हैं कि इसके कारण यहां पर जो यांत्रिक कार्य किया जा रहा है मतलब चुम्बक को चलाने की जो यांत्रिक ओर्जा है यहां यांत्रिक कार्य जो कर रहे हम इस चुम्बक को चलाने के लिए वो इस बंद परिपत में इस सर्कुलर कॉयल में विद के विरुद्ध किया गया कभी आकर्शन बल के विरुद्ध किया गया कभी प्रतिकर्शन बल के विरुद्ध किया गया यहां कार यही चुम्बक को चलाने में गतीज ऊर्जा की रूप में संरच्छित हो रहा है और यह गतीज ऊर्जा ही उस कोईल में प्रेरित विद्धुत उर्जा या प्रेरित धारा के रूप में कनवर्ट हो रही है तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो लेंज का नियम है वो उर्जा संगरक्षन के नियम के अनुकूल है बच्चों विद्दू चुम्बकी प्रेरण की घटना में हमने देखा कि यदि किसी कॉइल से जुड़े हुए चुम्बकी फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस कॉइल में प्रेरित विवाबल यानि की इंड्यूस्ट इमफ उत्पन्न हो जाता है और इसी के कारण उस इस उत्पन्न विद्दूत वाबल को हम गतिक विद्दूत वाबल यानि की मोशनल एलेक्ट्रो मोटिफ फोर्स के नाम से जानते हैं और यदि यह चालक बंद परिपत बनाता हो तो इस चालक में प्रेरित धारा भी प्रवाहित होने लगती है इस प्रेरित धारा की दिशा फ्लेमिंग के राइट हैंड के नियम से दी जाती है यह फ्लेमिंग का नियम दोनों हातों के लिए राइट हैंड का भी है और लेफ्ट हैंड का भी है इन दोनों नियमों में क्या अंतर है और एक किस-किस इस्थिती में उप्योग किया जाता है यह हम आगे देखेंगे इस से हम तरजनी कहते हैं दूसरी मध्यमा यह अनामी का और यह कनिष्ठा इस प्रकर चार उंगलिया है इन दोनों का तो उपयोग नहीं है हमको तरजनी और मध्यमा इन दोनों को एक दूसरे के लंबवत रखना है सातीस अंगुठे को भी अब क्यासे लंबवत रखेंगे ध्यान से मेरे हाथ को देखिए बच्चो यह अंगुठा सबसे पहले हम अंगुठे को लंबवत रखेंगे यह तो आसानी से हो जाता है यदि हम मुठी बांधे तो अंगुठा लंबवत आसानी से हो जाता है फिर हम ये तरजणी को सीधे खोलेंगे तो ये भी अंगूठे के लंबवत हो जाता है देख सकते अंगूठा और तरजणी के बीश में नब्वे का कौन बनता है अब तीसरी उंगली यानि की मध्यमा को हमको इन दोनों के लंबवत रखना है तो किस प्रकार रखेंगे हम अपनी मुठी में इस मध्यमा को खोल देंगे अगर मैं खोलू तो यह उपने आप ही लंबवत हो जाएगे तो इस प्रकार हम देखे यहां तर्जनी और अंगूठे के बीच में भी नब्वे का कोण है इस प्रकार देखें हम तो मध्यमा और तरजनी के बीच में भी नब्वे का कोण है और इधर से हम देखें तो अंगूठे और मध्यमा के बीच में भी 90 का कौन है तो हमको अपने हातों की उंगली और अंगूठे को इस तरह स्ट्रेच करना है इस तरह से खोलना है कि अंगूठा, तरजनी और मध्यमा तीनों एक दूसरे पर लंबवत हो अब यहां पर ये तीनों ही अलग-अलग सदीशों को दर्शाएंगे, अलग-अलग राशियों को दर्शाएंगे जैसे कि अंगूठा, अंगूठा दर्शाता है उस चालक के गती की दिशा को ये तरजनी दर्शाती है चुम्बकी चेत्र की दिशा को और ये लंबवत खोली गई मध्यमा दर्शाती है प्रेरित धारा की दिश्या को इसको याद रखना बच्चों बहुत असान है मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक बताती हूँ हमने स्टेट बैंक ओफ इंडिया का नाम तो सुना ही है जिसको शॉट फॉर्म में हम लोग SBI बोलते हैं और SBI हमको इजी से याद है इसी प्रकार हम याद करेंगे MBI बस S को हटाकर हमको M रखना है M मतलब चालक के गती की दिशा, B मतलब चुम्बकी छेतर की दिशा और I मतलब प्रेरिधारा की दिशा तो जो राइट हैंड का रोल लगाया जाता है वो MBI से दर्शा आये जाएगा M चालक के गती की दिश्या, B चुम्बकी छेत्र की दिश्या और I प्रेरिधारा की दिश्या इसको समझने के लिए हम एक चित्र देखते हैं इस चित्र में बच्चों यहाँ पर चालक जो है वो इस दिश्या में गती कर रहा है उपर की और गती कर रहा है चुम्ब की छेत्र देखूं तो मैं इस दिशा में दर्शाओंगी मतलब अपनी तरजनी से दर्शाओंगी अब इस चालक में प्रेरित धारा की दिशा क्या होगी तो यह जो प्रेरित धारा की दिशा होगी वो मध्यमा की दिशा होगी मतलब आप देख सकते हैं कि ये इस प्लेन के इस तल के लंबवत होगी और वो बाहर की ओर होगी यदि चुम्बकी छेत्र की दिशा को हम पलट दे उस कंडिशन में धारा की दिशा क्या होगी उस कंडिशन में धारा की दिशा को दर्शाने के लिए सबसे पहले हम चालक की गति की दिशा यानि उपर के रंगुठा निकाले चुम्बकी छेत्र की दिशा यानि की तरजनी को दिखाए अब यदी मैं अपनी मुठी को खुलू तो यह मध्यमा इस तल के अंदर होगी लंबवत होगी इस प्रकार यह अंदर की ओर होगी और लंबवत होगी अब बात करते हैं बच्चों हम फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम की फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड की नियम को किस स्थिती में लगाया जाता है जब किसी चालक में धारा प्रवाहित हो और उस चालक को चुम्बकी छित में रखा गया हो तो इस चालक में अपने आप ही ब तरजनी और मध्यमा का ही सहता लेते हैं इन तीनों को हम एक दूसरे के लंबवत स्ट्रेच करते हैं कैसे स्ट्रेच करेंगे बिल्कुल वैसे ही जैसे राइट हैंड में किया था अंगूठे को हम उपर की और निकालेंगे इसके लंबवत हम तरजनी निकालेंगे और अगर हम अपनी मुठी को खोलेंगे तो मध्यमा इन दोनों के लंबवत होगी इस प्रकार अंगूठा तर्जनी और मध्यमा तीनों एक दूसरे के लंबवत हुए यहां पर अंगूठा जो है वो चालक पे लगने वाली बल की दिशा बताता है तर्जनी चुंबकी छेत्र की दिशा औ तो लेफ्ट हैंड का नियम किस स्थिती में लगाया जाता है जब हमको चालक पर लगने वाले बल की दिशा ग्याद करनी हो इसको भी याद रखना आसान है जैसे हमने SBI से MBI याद रखा था वैसे ही लेफ्ट हैंड की लिए हम FBI याद रखते हैं F मतलब direction of force, B मतलब चुं आहित होने वाली धारा की दिशा अब इस condition में हम देखते हैं मान लीजिए यह चुम्ब की छेत्र है जिसको मैं दर्शाओंगी तरजनी से और इस पर रखे हुए चालक में धारा की दिशा लंबवत है चालक इस प्रकार रखा गया और धारा की दिशा लंबवत है तो मैं उसे दर्शाओंगी अपनी मध्यमा उंगले से यह दोनों एक दूसरे के लंबवत है अब यह चालक किस दिशा में गती करेगा इसको दर्श दिशा उपर की और होगी और यह चालक उपर की और गती करने लगेगा यदि मैं चुम्बकी छेत्र की दिशा को पलट दो तो इस चालक पर किस दिशा में बलकार ये करता है हम देखते हैं माली जे चुम्बकी छेत्र की दिशा ये है इसको मैंने दर्शाया अपनी तरजनी से इस चालक में बहने वाली धारा की दिशा अंदर की ओर है इसको मैंने दर्शाया अपनी मध्यमा से तो ये तल के अंदर लमवत जाती हुई नजर आ रही है अब इस चालक पर लगने वाले बल की दिशा क्या होगी इस चालक पर लगने वाले बल की दिशा अंगुठे के दिशा होगी यदि अंगुठे को मैं लमवत खोलूं तो इस चालक पर लगने वाले बल की दिशा ऊपर की ओर होगी इस प्रकार फ्लेमिंग के दोनों हाथों का नियम अलग-अलग इस्थिती में इस्तमाल किया जाता है इन दोनों हाथों के नियम में क्या अंतर है हम एक एक करके देखते हैं फ्लेमिंग के राइट हैंड के नियम के नुसार प्रेरित धारा की दिशा दर्शाई जाती है है प्लेमिंग के राइट हैंड के नियम के अनुसार अंगुठा चालक की गती की दिशा तर्जनी चुम्बकी छेत्र की दिशा और मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को दर्शाति है प्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम के अनुसार अंगुठा बल की दिशा तर्जनी चु वाहित होने वाली धारा की दिशा को दर्शाती हैं फ्लेमिंग के राइट हैंड के नियम के अनुसार इसका इस्तमाल डाइनमो यह जनित्र में प्रेरीत धारा की दिशा को बताने के लिए किया जाता है फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम का इस्तमाल धारा मापी या DC मोटर में चालक पर लगने वाली बल की दिशा को तर्शाने के लिए किया जाता है अब बच्चों हम गतीज विद्दूत वाहक बल के लिए व्यंजद ग्याद करते हैं गती जो विद्दुत वहकबल के लिए व्यंजध ग्याद करना हो तो हम एक चालक लेंगे जिसको हम चुम्बकी छेत्रे के लंवत गती कराएंगे और देखेंगे कि यहाँ पर प्रेरित विद्दुत वहकबल कितना उत्पन होगा इसको तो हम लैंस के नियम के द्वारा ही द होंगे कि अभी तक तो मैडम चुम्बकी छेत्र एक समान को समानतर रिखाओं से दर्शाया करती थी अब यह चुम्बकी छेत्र क्रॉस क्रॉस यह X की तरह किस प्रकार है तो यदि किसी भी छेत्र को यदि हम क्रॉस की निशान से दर्शाते हैं जैसे यहां पर है यह क्रॉस आप देख रहें बच्चों कि एक समान दूरी पर है पर यहां कोई भी समानतर रिखा नहीं दिख रही हैं तो इसका मतलब क्या है यदि हम किसी भी छेत्र को दर्शाते हैं तो सदीश की रूप में दर्शाते हैं चाए वो विद्दू छेत्रों चुम्बकी छेत्रों सदीश जब हम बनाते हैं तो वो तीर की निशान से इस प्रकार दर्शा आजाता है तीर बनाते हैं बच्चों तीर को आपने देखा है तीर कैसे होता है सामने पॉइंचेड रहता है ऐसा एरो और पीछे से क्रॉस रहता है जो हम तीर इस्तमाल करते हैं तीर कमान जो हमने इंगे सिर्फ डोट्स नजर आएगे लेकिन जब तीर पीछे से देखेंगे तो इस प्रकर प्रक्रोस नजर 거지 यह कॉन्हाइब ऊच्छा नातर हम लुभी को कहां से देखर हैं हम उसको पीचे से देख करह हैं यहां पर भी क्रॉष नजर आ रहा है इसका मतलब तैर्य है वो कैसी है वो इस उद्वा धरतल में अंदर की ओर है अगर मान लीजिए जो चुम्बकी छेत्र की दिशा बाहर की ओर होती इस उद्वा यह जो तीर के निशान हैं वो यह बता रहे हैं कि चुम्बकी छेत्र उध्वाधर तल में किस प्रकार है अंदर की और आप लोग बच्चो क्रॉस का निशान यदि अपनी कॉपी में बनाते हैं तो फिर चुम्बकी छेत्र की देशा कैसी होगी वह आपके कॉपी के तल मतलब कागज तल के लंबवत होगी और अंदर की और होगी और यदि डॉट्स बनाते हैं तो वह आपके कॉपी यानि कागज तल के लंबवत होगी और ऊपर की और होगी यहां पर उर्धवाधर तल लिया है मैंने इसलिए हम उर्धवाधर तल के लंबवत बाहर की और और अंदर क्या और लेंगे यह क्लियर हो गया यह क्रॉस का निशन क्या बता रहा है यह एक समन्ट चुम्बकी छेत्र है जिसके दिश्या इस ओर्ध्वाध अधर तल में अंदर की लिया है इस ट्रेयट चालक को किस से दृशाय जा रहा है पी अभी शिर्च दृशाय जा भाएאני ली है अ मतलब यह आर ऐसकी लंबाइबी कितनी हो जाएगी यह हो जाएगी क्योंकि रेक्टैंगल बना रहे हैं तो इसके opposite sides समान होंगे अब यह जो चालक है PQ यह इस यू शेप के चालक में गती करने में सक्षम है मत्तों इसको आगे पीछे ले जाए जा सकता है अभी इस कंडिशन में हम इस PQ चालक को आगे की और ला रहे हैं यहां पर हम देखें RQ की लंबाई X है यदि में इस चालक PQ को आगे की और गती कराती हूँ तो यह X की लंबाई घटेगी मतल्ड़ X की मान ने परिवर्तन होगा और X किस क्रम में घटे क्रम में क्योंकि PQ पास आ रहा है तो X का जो distance से वो धीरे-धीरे कम होते जाएगा और जब X का distance कम होते जाएगा तो यह जो चेत परिवर्तन होगा तो इससे जुड़े चुम्बकी फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा यूदि देख सकते हैं इसमें जो क्रॉस के निशान दिख रहे हैं अगर यह दूर रहा तो ज्यादा होंगी मतलब रहाएं अधीक होंगी फ्लक्स अधीक होगा यह पास नाते जाएंगे कम होगा बल रिखाएं कम हो जाएंगी और फ्लक्स भी कम हो जाएगा इसका मतलब जब इसको में चलाओंगी पीक्यू को इस फ्रेम में तो छेत्रफल का मान धीरे-धीरे घटने लगेगा फ्लक्स में परिवर्तन होगा चालक पीक्यू आरस से जूड़े फ्लक्स में अधी परिवर्तन होता है तो इसमें प्रेरित वीवबल उत्पन होगा जिसे हमें याद करना है और यह किसकी वज़े से उत्पन हो रहा है इस चाला की गति की वज़े से और इसे ही हम कहते हैं गतिक विद्धुत्वाहक बल तो बच्चों इस चित्र को हमने अच्छे से समझ लिया अब इसमें हम देखते हैं कि PQ बराबर RS कितना है? L है और यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग यह जो QR है बराबर SP है यह X है और इस X के मान में परिवर्तन होगा क्योंकि PQ आगे क्यों बढ़ रहा है अब यदि हम इसका छेत्रफल ले इस चालग PQ RS का छेत्रफल ले तो छेत्रफल किसी भी रेक्टाइंगल का आयताकार का क्या होता है? लंबाई इंटू चाड़ाई लंबाई हमने ली है L और चौड़ाई ली है इसकी X तो इसका छेत्र फल ए बराबर हो जाएगा L into X अब इस एरिया इस चालक से जुड़ा फलक्स उसका फॉर्मुला क्या होगा 5B बराबर B मतलब एक समान चुम्बक की छेत्र इंटू इस चालक का छेत्र फल तो हम लिखते हैं 5B बराबर B into A और इससे लिखेंगे हम लोग 5B बराबर B into A के जगे हम लोग लिखेंगे लंबाई into चौड़ाई मतलब L into X तो 5B बराबर हो जाएगा B into LX अब X के मान में लगाता कमी हो रही है क्योंकि यह चालक इसके पास बढ़ रहा है तो कमी होते जा रही है जिसके कारण छेत्र फल में परिवर्तन हो रहा है फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है और यहां प्र विद्धू चुम्ब की प्रेरण की नियम के नुसार जो प्रेरित विद्धूत वहक बल है यह कितना होगा यह होगा यह बराबर माइनस डीफाई अपॉन डीटी यह पैराडे की नियम से जान चुके हैं अब हम यह 5B के स्थान पर 5B का मान रख देते यह जगा माइनस डी 5B के जगे लिखेंगे BLX अपॉन DT यहां चुम्बकी छेत्र की तीवरता एक समान है तो यह नियतांक हो गया यह जो लंबाई है चालक PQ की वो भी एक समान है तो वो भी नियतांक हो गया तो वो डिफ्रेंशेशन से अफकलन से बाहर हो जाएगा परिवरतन किस के मान में ह हो रहा है समय के साथ साथ X के मान में परिवरतन हो रहा है इसलिए अवकलन के अंदर सिर्फ X ही बचेगा तो यहां लिखेंगे माई भी यह बराबर माइनस B L BX अपॉन DT DX अपॉन DT मतलब दूरी में परिवरतन या स्थिती में परिवरतन अपॉन समय अंत्राग जब किसी भी चालक किसी भी स्थिती में परिवरतन होती समय के अनुसार तो हम उसे वेग कहते हैं स्वस्तू का यहां पर PQ चालक X में परिवरतन कर रहा है इसलिए हम उसे चालक P Q का वेग V है मतलब यह V वेग से अंदर क्यों बढ़ रहा है तब यहां पर हम लिखेंगे Dx upon dt equal to minus V minus V क्यों लिखा बच्चों हमने यहां पर minus sign इस बात का घोतक है इस बात को दर्शाता है कि V की दिश्या X के घटने की दिश्या है इस दिश्या में वेग है और इस दिश्या में X घट रहा है तो V की दिश्या X के घटने की दिश्या है इसलिए हमने यहां पर minus V लिए अब ग्णीर विख देते हैं, तो snya बन जाएगा यी बराबर बीलवलि- अग्णीर ए डी एक्शा बन आपन होने वाली प्रेरित धारा कितनी होगी क्योंकि अगर बंद परिपत है तो इसमें प्रेरिद्धारा उत्पन नीएम क्या कहता है वी बराबर होता है एंटु आर या फिर हम बोल सकते विद्दुत वहक बल बराबर होगा i into r जहां i प्रेड़ित धारा है और r चालक का प्रतिरोध तो यहां पर i का मान हो जाएगा e upon r और i बराबर होगा blv upon r क्योंकि प्रेड़ित धारा है यहां पर तो इसका सूत्र जो हम लिखेंगे तो यह प्रेड़ित विद्दुत वहग बल अपन प्रतिरोध होगा तो प्रेरित धारा का सूत्र बन जाता है आई बराबर बीव अल्वी अपन आर और इस प्रेरित धारा की दिशा कैसे दर्शाई जाएगी इसकी दिशा क्या होगी बच्चो मैंने आपको फ्लेमिंग के दोनों हाथ के नियम बताया थे राइट एंड का नियम और लेफ्ट एंड का नियम तो यहां प्रेरित धारा की दिशा कौन से हाथ के नियम के द्वारा दी जाएगी यहां प्रेरित धारा की दिशा राइट हैंड के नियम के द्वारा द गति की डिशा जो की अंगुठे से दी जाती है B मतलब ह estás quarter की कि धित की तरजनी से दी जाती है और आई मतलब यह प्रेरित धारा की दिशा जो की मध्यमेंस दी जाती है तो इस प्रकार इस चुत में मग or चुम्बकी चेत्रे की दिशा अंदर की ओर है तुम अपनी तरजनी को कैसे रखेंगे अंदर की ओर रखेंगे चालक किस दिशा में गती कर रहा है चालक वापिस हमारी ओर आ रहा है तो हम अंगुठे को ऐसा रखेंगे और धारा की दिशा के लिए हम अपनी मध्यमा को खोले तो यह नीचे की ओर होगी तो यहां पर प्रेरित धारा की दिशा किस प्रकार होगी पी से लेकर क्यूं की ओर होगी यानि कि इस परिपत में बंद परिपत PQRS में इसकी दिशा PQRS की ओर होगी यानि कि यह होगी clockwise direction में इस प्रकार हम गतिक विद्दुत्वाहक बल का समी करण प्रेरित विद्दुधारा का समी करण और उसकी दिशा भी ज्याद कर सकते हैं